अब भाई साब कितनी बड़ी कावर्ड है ये आस्टों क्यों आ रहे हैं ते रहे हैं हाई एवरिबन नामस्ते स्वागत आपका मेरे इस व्लोग में तो अभी मैं तयार हो गई हूँ उन हादों के तो जा रहे हैं हम मंदिर तो जैसा कि आपको पता है सावन चल रहा है तो शिव मंदिर चलते हैं और आपको भी मैं दर्शन करा देती हूँ हमारे गाओं के मंदिर के और भीड़ भी काफी मिलेगी वहाँ पे तो चली फटा फट से निकलते हैं और बिना टाइम विस्ट की शिरू करते हैं आज का यह यह लव मैंने जल भर लिया है मैंने अभी फूल और तोड़ लेक्ति हूँ चड़ाने के लिए यहां से फूल तोड़ लेक्ति हूँ है फ्रेश वाले तो फूल मैंने रख लिया है लोटे में चलते हैं तोड़ जा रहा है चमचम करता हुआ मंदिर के पास कहुँच गई यूम है और यहां पर डीजय भी बज़ रहे गामे बज़ रहे हैं मतलब भजन बज़ रहें तो शैद कावड़ भी आ गई है इसलिए बज़ रहे हैं उस सामने देखो जोड सामने गाओं के जोड भैस भी ना रही है कावड वाले आगे हैं ये देखो भई कितनी बड़ी कावड है ये अभी अभी आई है मंदिर में और ऐसा लग रहा है कावड कम और पूरा का पूरा मंदिर जादा लग रहा है तो पहले जल चड़ा देती हूँ फिर ये कावड में दिखाऊंगे आपको पूरी पास से और ये यहाँ पे आकल की मूर्ती बनी हुई है और ये है पूरा गाओं का नजारा मंदिर के पास का और ये जो ग्रीन ग्रीन दिख रहा है पानी ये है गाओं का जोड मंदिर के पास तो अभी जल चड़ा दिया है और घर जा रही हूँ और आपने देखी कितनी बड़ी कावड थी तो कावड के टाइन पे न माहूल ऐसा ही रहता है हम छोटे छोटे थे तो हम तो स्कूल भी नहीं जाते थे पूरे दिन मंदिर में खेलते रहते थे बड़ा मज़ा आता था अभी विदे को कितनी बड़ी कावड लेके आए हुए है तो शाम को आरती होगी तो तब भी पड़ा रखी है हाँ होत बड़ी है और उस शिव लिंग बना हुआ है शिव जी भगवान की मूर्ती बनी हुए है बाब ना लिया तीसरी बार ना लिख रखी थी उस पर हम क्या हूं गई माजी तो अब ही मैं जा रही हूँ गाए को बुलाने गोरी गाए को उसको खिल अद्धे रोटी है हाँ रोटे लेके जाओंगी तब आएगी भूलगी मैं काफी दूर है वो घर के पास लेके आती हूं आजा आजा यह आगी आज़ा आज़ा गर के पास आज़ा चलो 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 आज़ा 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 बस पहुंच गए यह आगी घर मम्मी गोर्य आगी हां अंदर ले आओं आज आज़ा आफ पानी पीरी थी हाँ आज़ी तो गेट बंद कर दो रुघ जा देरी यूँ देरी यूँ रोटी देदू ले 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 ये बैस डर मत मेरे से मैं तेरे से डराहीओ मेरे से डरी ही कि अज़े आ रहे हैं तेरे हैं रुग जा अभी और और तिल आ रहे हैं मम्मी रुग जा मम्मी बुला रही है गोरी तेरी आवाज तो पहचानती है यह जिम्मा गी यह देख यह भी बुला रहा है गोरी आ गोरी आगी देख भार दिखाऊं प्लेग सफ्वली यह तो खेंगतम ना से आख चैना शुन हो यह तो खेंगे वाड परसी की सो ना यकinky को फाले और ऌकशनart ने सकते चाए नहीं समद्यक्स यह गोरी को कल भी जमाया था और आज भी जमा रहे है मम्मा यह जीम रही है बहुत जो रहे है जो चुन्नी बिच्छाई हुई है तो उस पे खड़े होके खाना खा रही है मैं तो सो गई थी अभी दिन में अब उठी हूं अभी जा रहे हैं मंदिर सारे मम्मी पिछे तयार हो रहे हैं चाचा काड़ लेने गए थे तो आए हैं आज तो हुआ बुलाने आई थी अभी तो जा रहे हैं शैद सो सब चले गए हम ही रह गए अच्छा भी नहीं गए है यह ताइन दूद लिया हुआ है यह चाची लक्ष्मी यह देख सारी अंतिल पैर राखी चलो भई आग कर लियो बात तो हम लोग पहुँच चुके हैं मंदिर में और यहां पर कावड भी लगी हुई है और मम्मी वगएरा सब भजन गा रहे हैं और यह देखो यहां पर इतनी प्यारी प्यारी कावड लगी हुई हैं काफी सारी आ गई हैं बाकी कल भी आ यह देखो कितनी प्यारी लग रही हैं और यह बच्चे बैठे वे हम भी ऐसे ही छोटे थे तब पहले ही आके बैठ जाते थे खुलासी है आपकान है कि यह देखो मंदिर कितना प्यारा सजाया हुआ है लाइटिंग लगी हुई है जहलार लटकी हुई है और फूलों की मालाएं भी लटकाई हुई है बहुत प्यारा लग रहा है पूरा मंदिर सजा हुआ तो अभी मंदिर से जा रहे हैं घर वापस और शाम को लटकी देखने जाएंगे जाओ जल्दी आज़यो भाबो जाकी चली जाएगी मेरे हिसाब से तो लेट हो गए हम निकल गई लगता है जा रहे हैं चली गई लगता है कि दोड़ के जाना पड़ेगा यहां पर प्रशाद मिल रहे है युवान तुने लेट करवा दिया देख ए युवान लेट करवा दिया बाबू चली गई जाकी तो अधिया जाना पर देख लिए जाकी लेकिन फिर मैं दोड़ते दोड़ते आई और फिर मैं जाकी के बिलकुल पास पहुच गई हूँ और यह देखो बड़ी वाली कावर्ड भी है सबसे आगे और बाकी सारी कावर्ड यह पिछे-पिछे तो यह पूरे गाउं में जाएगी जाकी तो मैं तो बस यही से वापस जाने वाली हूँ क्योंकि मम्मी मुझे मिल गई है तो साथ में चली जाओंगे मैं क्योंकि तो यह शो यह तो यह प्यूँ कर दो यह अज़िए झाल झाल पच्छे देखो बाई टैक्टर में क्यासे बैठे रहे हैं एक बार तो लगा था जाकी मिस हो गई मैं दोड़ते दोड़ते गई युवान रहे गया अपनी नानी के पास पिछे और मैं आ गई और मम्मी सामान लेने आए वे थे दुकान पे तो अब मैं और मम्मी जा रहे हैं घर पे तो आज के व्लोग के लिए बस इतना ही आई होप आपको ये व्लोग पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में तब तक के लिए अपना ध्यान रखें बाई